नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट 168 में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटे को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट एक सौ सड़सठ तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो पिछले एक सौ सड़सठ प्रैक्टिस सेट भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें है, निम्नलिखित में से कौन पुरातत्वविद मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित हैं? इसमें पूछा जा रहा है कौन से पुरातत्वविद थे जो मोहनजोदड़ो के उत्खनन से यानी खुदाई से संबंधित थे। R D Banerjee, John Marshall, S R Rao, K N Dikshit. तो मोहनजोदड़ो यहाँ पर दिया है, उसके उत्खनन से संबंधित थे। इसमें आपका राइट आंसर होगा ए, आर डी बनर्जी। इनका पूरा नाम था राखाल दास बनर्जी और 1922 में मोहनजोदड़ो की खुदाई कराए थे राखाल दास बनर्जी। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर दो है, सैंधव सभ्यता का एक स्थल लोथल में, लोथल किस राज्य में स्थित है? गुजरात, राजस्थान, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, हरियाणा। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा आपका गुजरात में। तो लोथल जो है गुजरात प्रांत में अहमदाबाद से तिरासी किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में भोगवा नदी के तट पर स्थित है और यहाँ से जो है सैंधवकालीन ये पत्तन या बंदरगाह जिसको कहते हैं, इसका साक्ष्य मिला है बंदरगाह नगर का। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन सा कर्मकांडों में विशेष रूप से संबंधित है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो कर्मकांडों का उल्लेख जो है विशेष रूप से, यहाँ पर एक शब्द दिखे दिया है विशेष रूप से संबंधित है, ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, सामवेद, अथर्ववेद। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, अथर्ववेद में। कर्मकांडों पर विशेष बल अथर्ववेद में दिया गया है। अगर विशेष शब्द नहीं लगाता तो आपका यजुर्वेद होगा आंसर, लेकिन यजुर्वेद शब्द नहीं होगा इसमें क्योंकि विशेष शब्द लगाया है। ऐसे पूछता है कौन सा कर्मकांडों से ऋग वेद संबंधित है तो वो आपका यजुर्वेद हो जाएगा, लेकिन विशेष रूप से संबंधित अगर दिया है तो विशेष बल दिया गया है तो वो है अथर्ववेद में। डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के एशिया माइनर के किस अभिलेख में वैदिक देवताओं का उल्लेख मिला है?
तो चौदहवीं शताब्दी एशिया के माइनर के किस अभिलेख में वैदिक देवताओं का उल्लेख मिला है? बोगज कोई, सिलिसिया, यूफ्रेटाइट या हित्ती। इसका राइट आंसर होगा जाएगा ए, बोगज कोई से। बोगज कोई यानी एशिया माइनर में स्थित है ये बोगज कोई, मध्य एशिया में, और यहाँ से 1400 ईसा पूर्व का अभिलेख प्राप्त होता है और इसमें वैदिक देवताओं जैसे इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य का उल्लेख मिलता है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, ऋग्वेद संहिता के मंत्रों का एक चौथाई निम्नलिखित में से किस देवता को समर्पित है? रुद्र को, इंद्र को, अग्नि को या मरुत को? इसका राइट आंसर होगा बीस में इंद्र को। अगर देखा जाए तो ऋग्वेद में एक हज़ार अट्ठाईस मंत्रों में से जो है मंत्र हैं और इसमें जो है 250 मंत्र इंद्र देवता के बारे में ही समर्पित है, यानी एक चौथाई हो जाएगा लगभग। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से कौन विदुषी महिला वैदिक मंत्रों की रचयिता नहीं है? यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, नहीं पूछा है। तो कौन सी विदुषी महिला वैदिक मंत्रों की रचयिता नहीं है? दिया है विश्वारा, गार्गी, अपाला, घोषा। इसका राइट आंसर हो जाएगा बीस में गार्गी। गार्गी एक विदेशी महिला थी, लेकिन वे जो है किसी भी वैदिक मंत्रों की रचयिता नहीं थी। इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर सात है, अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने किस क्षेत्र में विद्रोह का दमन किया था? तक्षशिला में, दक्षिणापथ में, मध्य प्रदेश में या प्राच्य में? तो अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने जो है किस क्षेत्र में विद्रोह का दमन किया था? तो वह क्षेत्र था तक्षशिला। ये इसका राइट आंसर होगा तक्षशिला। किसके विरुद्ध? आमत्यों के विरुद्ध। अगर पूछेगा किसके विरुद्ध, तो आमत्यों के विरुद्ध जो है ये दमन दबाया था अशोक ने तक्षशिला में। क्वेश्चन नंबर आठ है, सारनाथ के धमेक स्तूप का निर्माण किस शासन ने किया था? अशोक, मिनेंडर, कनिष्क या हर्ष? तो सारनाथ के धमेक स्तूप का जो है निर्माण किया गया था अशोक के शासन काल में। क्वेश्चन नंबर नौ है, मौर्य काल का मानक सिक्का क्या था? मौर्य काल का मानक सिक्का क्या था? निष्क, क्रिसल, मास्क या पर्ण? तो मौर्य काल का मानक सिक्का क्या था? इसका सिक्का था मानक पर्ण। इसका राइट आंसर डी सही होगा, पर्ण।
तो पर्ण जो है मौर्य काल का मानक सिक्का होता था। क्वेश्चन नंबर दस है, अशोक का प्रसिद्ध स्तंभ जो प्रारंभ में कौशाम्बी में स्थित था, प्रयाग में किस शासक द्वारा लाया गया था? कनिष्क, फिरोज शाह तुगलक, समुद्रगुप्त या अकबर द्वारा? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा डी, अकबर के द्वारा। तो अशोक का ये प्रसिद्ध स्तंभ था जो प्रारंभ में कौशाम्बी में था और प्रयाग में किसके द्वारा, किस शासक द्वारा लाया गया था? तो अकबर ने जो है लाया था इसको। इसका राइट आंसर डी होगा अकबर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस ब्रिटिश किस ब्रिटिश शासक ने मराठों को अंतिम रूप से पराजित कर दिया था? तो मराठों को अंतिम रूप से पराजित कर दिया था कौन सा ब्रिटिश शासक था? Lord Wellesley, Lord Bentinck, Lord Hasting या लॉर्ड डलहौजी। इसमें आपका राइट आंसर सी होगा, लॉर्ड हेस्टिंग मराठों को अंतिम रूप से पराजित किया था। क्वेश्चन नंबर बारह है, किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के समय में सबसे अधिक संख्या में देसी राज्य ब्रिटिश राज्य में मिलाए गए थे? लॉर्ड वेलेजली के समय, लॉर्ड डलहौजी के समय, लॉर्ड हेस्टिंग के समय या लॉर्ड वारेन हेस्टिंग के समय? इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, लॉर्ड डलहौजी के समय। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत में पहली रेलवे लाइन कब खोली गई? भारत में पहली रेलवे लाइन कब खोली गई? अठारह सौ चौवालीस, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ पचास या उन्नीस सौ सत्तावन। तो भारत में पहली रेलवे लाइन कब खोली गई थी? तो ये खोली गई थी अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। एक निजी कंपनी थी जिसका नाम था काउंटर गारंटी के रूप में एक निजी company Great Indian Peninsular Railway ने डाली थी ये रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर चौवन है, ब्रिटेन के किस प्रसिद्ध राजनेता ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह को एक राष्ट्रीय विद्रोह माना? ग्लैडस्टोन, डिजरैली, केनिंग या पाम स्टर्न? इसका राइट आंसर बी सही होगा, डिजरैली ने। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस भारतीय इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में कहा है कि यह न तो प्रथम था और न ही राष्ट्रीय था और न ही स्वतंत्रता का संग्राम था? बिपिन चंद्र पा बिपिन चंद्र या राहुल सांकृत्यायन या ईश्वरी प्रसाद या आर सी मजुमदार। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, आर सी मजुमदार। यानी रमेश चंद्र मजुमदार इनका पूरा नाम है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, अकबर की सेना की मनसबदारी प्रथा का सर्वप्रथम प्रयोग किसकी सेना में था? अकबर की सेना की मनसबदारी प्रथा का सर्वप्रथम प्रयोग किसकी सेना में था? चंगेज खां के, तैमूर के, अलाउद्दीन खिलजी के या शेर शाह के? इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, चंगेज खां के, चंगेज खां। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, तानसेन के गुरु कौन थे? तानसेन के गुरु कौन थे? मियाँ लाल, मोहम्मद गौस, स्वामी हरिदास या लाल कुंतवंत? तो तानसेन के गुरु कौन थे? तो तानसेन के गुरु थे स्वामी हरिदास। सी इसका राइट आंसर होगा स्वामी हरिदास। क्वेश्चन नंबर अठारह है, न्याय के घंटे और जंजीर के लिए कौन सा मुगल सम्राट प्रसिद्ध है? बाबर, जहांगीर, हुमायूं या अकबर? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी जहांगीर। तो जहांगीर अपनी न्यायप्रियता के लिए विख्यात था और अपनी प्रजा के फरियाद हेतु न्याय की घंटे वो जंजीर लगाया था ये। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, अब्दुल इतिहासकार ने कहा था कि अकबर का दीन इलाही उसकी मूर्खता का स्मारक है। तो ये किसके द्वारा कहा गया था? अब्दुल कादिर बदायूनी, खाफी खा, बी ए स्मिथ, जदुनाथ सरकार। तो इसका राइट आंसर होगा ए बी ए स्मिथ, यानी विसेंट स्मिथ इसका पूरा नाम है। और इसने जो है दीन इलाही की स्थापना के पीछे दूरदर्शिता, धूर्तता का आकलन किया था और इसीलिए अकबर को इसने जो है मूर्खता का स्मारक कहा था। क्वेश्चन नंबर बीस है और अंतिम क्वेश्चन है, कौन सा मुगल सम्राट चित्रकारी का महान पारखी माना जाता है? हुमायूं, अकबर, जहांगीर या शाहजहां? इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, जहांगीर। तो जहांगीर जो है चित्रकारी का पारखी माना जाता था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।